Dosto Aaj ki is video में हम comparison करेंगे Vivo T three five G smartphone को Vivo Y twenty eight five G smartphone के साथ में। और यहाँ पर हम सबसे पहले बात करेंगे दोनों स्मार्टफोन्स की डिस्प्ले की। तो आपको बता दूं कि Vivo T three के अंदर हमें six point six seven inches की full H D plus AMOLED display दी गई है, जो कि वन ट्वेंटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करती है। वहीं दूसरी तरफ वाई ट्वेंटी एट के अंदर हमें six point five six inches की H D plus I P S L C D display दी गई है, जो कि नाइंटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करती है। यानी कि दोस्तों डिस्प्ले यहाँ पर भाई कंटेंट वॉचिंग के हिसाब से ना सिर्फ और सिर्फ Vivo T three five G की एकदम बढ़िया वाली है, क्योंकि इस फोन के अंदर हमें एमोलेड पैनल मिल रहा है। भाई अच्छी बात है, एकदम बढ़िया वाली कंटेंट वॉचिंग आपको करवा देगा। लेकिन यार वाई ट्वेंटी एट की तरह नहीं भाई, सिर्फ एच डी प्लस डिस्प्ले दिया और जमा एवरेज डिस्प्ले आपको इस फोन के अंदर मिल रहा है। दोस्तों सात हजार वाले फोन की डिस्प्ले आपको इस फोन में मिल रही है, भाई सही बता रहा हूं मैं आपको। और ऑपरेटिंग सिस्टम की अगर हम बात करें तो Vivo T three five G out of the box Android fourteen के साथ में आता है, जो कि फन टच फोर्टीन पर बेस्ड है। वहीं दूसरी तरफ Y twenty eight out of the box Android thirteen के साथ में आता है, जो कि फन टच थर्टीन पर बेस्ड है। देखिए दोस्तों लेटेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम और लेटेस्ट you आई दोनों ही मामलों में Vivo T three five G smartphone ही विनर है। और चिपसेट की अगर हम बात करें तो टी थ्री फाइव जी के अंदर हमें Dimensity seventy two hundred five G chipset दिया गया, जो कि फोर नैनोमीटर टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है। वहीं दूसरी तरफ वाई ट्वेंटी एट के अंदर हमें Dimensity six zero two zero five G chipset दिया गया, जो कि सेवन नैनोमीटर टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है। भाई सही बता रहा हूं, अठारह हजार रुपए का ये फोन है और प्रोसेसर आपको पूरे आठ हजार वाले फोन का मिल रहा है। माड़े ही हाल है यार सच में इनके तो। यानी कि दोस्तों डे टू डे परफॉर्मेंस और बिल्कुल टॉप लेवल की गेमिंग अगर आपको करनी है ना तो डेफिनेटली आप यहाँ पर Vivo T three five G की तरफ ही जरूर से जाइए। और एंटूटू स्कोर में भी यहाँ पर भाई बहुत ज्यादा फर्क है, क्योंकि Vivo T three five G का आता है सात लाख बीस हजार के करीब, वहीं दूसरी तरफ वाई ट्वेंटी एट का आता है भाई तीन लाख चालीस हजार के करीब। ये हाल है बताओ इस मॉडल के, आप समझ पा रहे हो क्या प्रोसेसर इन्होंने यूज किया अपने फोन के अंदर। और दोस्तों अगर आप इन दोनों फोन्स में किसी वाले को बाय करना चाहते हैं ना तो लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया, वहां से जाकर आप इन्हें बाय कर। और अब बारी आती है भाई बैक कैमरा सेटअप की, तो दोनों फोन्स के बैक में भी ड्यूल कैमरा का सेटअप दिया गया है और जो इनका कैमरा सेटअप है ना बिल्कुल सेम है स्पेक्स वाइज, लेकिन वैसे बहुत ज्यादा फर्क है। जो इनका मेन कैमरा है पचास मेगापिक्सल का, डेप्थ कैमरा है दो मेगापिक्सल का। देखिए दोस्तों वाई ट्वेंटी एट का जो मेन कैमरा है ना पचास मेगापिक्सल का, भाई डिसेंट ही फोटोज आपकी क्लिक करेगा, ज्यादा एक्सपेक्ट आप इससे मत करना भाई। लेकिन यार बिल्कुल टॉप लेवल डिटेलिंग के साथ में अगर आपको फोटोज को क्लिक करना है ना भाई definitely T three five G की तरफ ही जरूर से जाइए, क्योंकि इसका जो मेन कैमरा ना पचास मेगापिक्सल का भाई सही में यार एकदम बढ़िया तरीके से ऑप्टिमाइज किया गया, जो कि एकदम नेचुरल डिटेलिंग के साथ में आपकी फोटोज क्लिक कर देगा। भाई कैमरा सैंपल्स आप Vivo T three five G के स्क्रीन के ऊपर देख ही पा रहे हैं कि इसने डिटेलिंग को कितनी बढ़िया तरीके से कैप्चर किया। और दोस्तों ये जो दोनों फोन्स का बाकी कैमरा है ना दो मेगापिक्सल का डेप्थ है, तो सिर्फ यूजलेस कैमरा, इसका कोई फायदा नहीं है।
भाई अल्ट्रा वाइड कैमरा अगर हमें वीवो वाले इन दोनों फोन्स के अंदर दे देते ना तो ज़्यादा बढ़िया रहता, लेकिन कॉस्ट कटिंग के चक्कर में नहीं दिया। इसके साथ तो कुछ ज़्यादा ही कॉस्ट कटिंग हो गई है भाई, ये हाल है वीवो वालों के। और दोस्तों मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करें तो T three five G के बैक कैमरा से आप मैक्सिमम फोर के तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। वहीं दूसरी तरफ वाई ट्वेंटी एट के बैक कैमरा से आप मैक्सिमम टेन एटी पिक्सल तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। और फ्रंट कैमरा की अगर हम बात करें तो T three five G के फ्रंट में सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। वहीं दूसरी तरफ वाई ट्वेंटी एट के फ्रंट में सिर्फ आठ मेगापिक्सल का एक एवरेज सा सेल्फी कैमरा दिया गया। भाई बढ़िया फोटोज अगर आपको सेल्फी कैमरा से क्लिक करनी है ना तो definitely T three five G की तरफ ही जरूर से जाइए। और मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्डिंग आप दोनों फोन्स के फ्रंट कैमरा से सिर्फ टेन एटी पिक्सल तक ही कर सकते हैं। बैटरी डिपार्टमेंट की अगर हम बात करें तो दोनों फोन्स यहाँ पर भाई पांच हजार एम एच की बड़ी बैटरी के साथ में आते हैं, लेकिन फास्ट चार्जिंग भाई जमीन आसमान का फर्क है, क्योंकि T three five G तो चौवालीस वोल्ट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है, वहीं दूसरी तरफ वाई ट्वेंटी एट सिर्फ पंद्रह वोल्ट की चार्जिंग को सपोर्ट करता है। भाई जमा बेकार सपोर्ट आपको इस फोन के अंदर मिल रहा है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। और नेटवर्क कनेक्टिविटी के लिए दोनों phone truly five G connectivity के साथ में आते हैं। Three point five M M jack हमें T three five G के अंदर नहीं दिया गया, लेकिन वाई ट्वेंटी एट के अंदर हमें दिया गया है। और speaker T three five G stereo speaker के साथ में आता है, वहीं दूसरी तरफ वाई ट्वेंटी एट सिर्फ सिंगल स्पीकर के साथ में आता है। और सिक्योरिटी के लिए हमें T three five G के अंदर under display fingerprint sensor plus face unlock दिया गया, वहीं दूसरी तरफ वाई ट्वेंटी एट के अंदर हमें side mounted fingerprint sensor plus face unlock देखने को मिल जाता है। और अब लास्ट में हम बात करते हैं दोनों फोन्स की प्राइसिंग की, तो आपको बता दूं कि T three five G smartphone के आठ प्लस एक सौ अट्ठाईस जीबी वेरिएंट की प्राइसिंग है इक्कीस हजार रुपये। वहीं दूसरी तरफ वाई ट्वेंटी एट फोन के आठ प्लस एक सौ अट्ठाईस जीबी वेरिएंट की प्राइसिंग है अठारह हजार रुपये। और अगर मैं यहाँ पर अपना पॉइंट ऑफ व्यू दूं ना भाई इन दोनों स्मार्टफोन के लिए, तो देखिए दोस्तों गलती से भी आपने वाई ट्वेंटी एट को बाय नहीं करना, बेशक दस हजार में मिल जाए तब भी मत लेना, बेकार फोन है ये वाला तो। बल्कि इसकी जगह पर ना भाई कुछ पैसे एक्स्ट्रा लगा के भाई T three five G को ले लो, सही में आ रही है वाला स्मार्टफोन ना बिल्कुल टॉप लेवल है। तो बस दोस्तों यही थे मेरे कुछ ऑनेस्ट ओपिनियंस इन दोनों स्मार्टफोन्स के लिए।